एक बड़ी खबर आपको बता दें जो कि गुजरात से आ रही है बहुत दर्दनाक खबर गुजरात से गुजरात में जहरीली शराप से 11 लोगों की जान चले गई है जहरीली शराब का ये कहर बोटाद जिले में बर्पा है जहरीली शराब पीने वाले करीद 50 लोग अस्पतालों में भरती है सिर्फ भावनगर के अस्पताल में 40 लोग जंदगी की जंगलर रहे हैं कि हमिदाबाद में जरीनी शराब पीने वाले सात लोगों की हालत गंभीर बनी हुई है हैरानी की बात ये है कि गुजरात में शराब बंदी लागू है फिर भी शराब की बिक्री हो रही है गुलेस ने 10 लोगों को हिरास्त में लिया है और मामने की जांच के लिए S.I.T. कठित कर दी गई है